Herpes syphilis के फैलने के कारण बहुत सारे मुझे लोग पूछते हैं कि सर हम हरपीज सिफलिस कैसे फैलता है। बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं कि सर हमारे पति को हर्पीज है, क्या वो दूसरे से सेक्स करके आया है, या हमारी वाइफ को हर्पीज है तो क्या वो दूसरे से सेक्स करके आई है, क्योंकि ये एक std बीमारी है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज। तो हमें ये पता होना चाहिए कि क्या ये सिर्फ सेक्स से फैलता है या अदर भी कारण है, क्योंकि इसके बहुत कारण अलग भी होते हैं, लेकिन ये मेनली सेक्स से फैलता है, इसलिए इसको सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज कहा जाता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर मुकुल शर्मा और आज हम इस video में बात करेंगे कि हर्पीज कैसे होता है, सिफिलिस कैसे होता है, H S V, V D R L, T P H A positive आने के क्या कारण है, लक्षण आप सभी को पता होते हैं नॉर्मल से, वो भी हम इस video में चलो आपको थोड़ा समझा देंगे अंत में, और treatment भी आपको बता देंगे अंत में। लेकिन हम इस video में मुख्यतः कारणों के बारे में बात करेंगे। क्या सिर्फ सेक्स करने से फैलता है? नहीं दोस्तों, बहुत ज़्यादा मात्रा में सिर्फ सेक्स करने से फैलता है, लेकिन इसमें बहुत सारे कारण हैं। जैसे कि एक एच एस वी टू का पेशेंट है और वो ही आप वेस्टर्न टॉयलेट को यूज़ कर रहे हैं या प्राइवेट पब्लिक टॉयलेट को यूज़ कर रहे हैं, ऐसे वेस्टर्न टॉयलेट पे जिस पे आप बैठ कर कर रहे हैं और वहीं कोई हर्पीज जिसके बहुत ज़्यादा लक्षण हो रखे हैं और वो भी वहाँ आके फ्रेश हो रहा है, कुछ भी कर रहा है और वहाँ ही आप बैठ के करते हो, तो वहाँ भी एक चांस बनता है आपको एच एस वी टू मुख्यतः होने का। ठीक है, हर्पीज सिफिलिस वहाँ भी फैलता है। दूसरा, जैसे कि अगर आपको परिवार में बच्चे हैं, आपको हर्पीज है, आपके लक्षण बहुत ज़्यादा फैले हुए हैं और आपको उसको गोदियों में ले रहे हो, उनका आपके जो लक्षण हैं उसके ऊपर जो भी मवाद या जो भी उसकी पार्टिकल निकलते हैं वो आपके बच्चों को लग जाए या फैमिली में किसी भी सदस्य को लग जाए या दोस्त को, रिश्तेदार को लग जाए, तो वहाँ भी ऐसे ही फैल जाएगा, आपको सेक्स करने की जरूरत नहीं होती है। किस करने से भी फैलता है हर्पीज सिफिलिस। अगर ज़रूरी नहीं है कि आपको इंटरकोर्स करना है इसके लिए, इंटरकोर्स से नहीं कि हाँ भाई सेक्स कर रहे हैं, नहीं, सेक्स के अलावा आप किस करते हो तो भी फैल सकता है, या गाल पे किस कर दिया, कहीं भी आप जहाँ उनको है, ठीक है, इसके आसपास लक्षणों के आसपास भी आप कर रहे हो तो भी फैल सकता है। माता के थ्रू, अगर माता को हर्पीज है और बच्चों में भी जा सकता है, वो प्रेग्नेंट है तो ठीक है, ऐसे भी हर्पीज फैलता है। और भी जैसे कपड़े सेम पहनना, अगर रेगुलर बेस पे आप कपड़े सेम पहन रहे हो, साथ सो रहे हो, साथ सो रहे हो और साथ सो रहे हो तो वहाँ भी फैलने के चांसेस हो जाते हैं कि जिसके हर्पीज है और उसके साथ आप सोते हो तो वहाँ भी हर्पीज फैलने का कारण बन सकता है, सिफिलिस भी हो सकता है। तो ये नॉर्मल से तो अपने कारण है, सेक्स तो मुख्यतः कारण है ही, लेकिन इसके अदर मैं कारण आपको बता चुका हूँ। फिर उसके बाद बात करेंगे अपन इसका इलाज और उसके लक्षण। लक्षण नॉर्मल से हैं, एक में तो दर्द युक्त छाले होते हैं, एक में दर्द रहित छाले होते हैं हर्पीज सिफिलिस में। और जैसे जॉइंट्स पेन, शरीर में हर जॉइंट में पेन हो सकता है, बुखार, ये भी आराम से आता है इसमें। अगर आपको कोई छाले नहीं हो रहे हैं तो आपको जॉइंट्स पेन है, आपके सर में दर्द रहता है, आपकी छाती में दर्द रहता है, आपकी आंखों में प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, तो भी आप H S V V D R L positive आ सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको छाले ही होना है, ठीक है। तो ये नॉर्मल से एक्स्ट्रा लक्षण है जो हर कोई नहीं बताएगा आपको।
आप treatment की बात करते हैं, treatment में इसमें एलोपैथ में कोई इलाज नहीं है। आपको वो पेनिसिलिन का इंजेक्शन देंगे भर भर के, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। एलोपैथिक दवाई में इसका कोई भी इलाज नहीं है। आयुर्वेदिक दवाई आप ले सकते हैं, ठीक है, बिना साइड इफेक्ट के, बेस्ट चीज़ है। और अगर आपको कुछ जानकारी चाहिए डिटेल में तो आप हमें इसी नंबर पर कॉल कर सकते हैं।